कहानी की शुरुआत में हम एक लेडी को देखते हैं, जो अपने बच्चे को लेकर शमुदर के रास्ते से कहीं जा रही होती है, तभी समुदर में एक बहुत बड़ी लहराती है, जो उस लेडी के नाओ को समुदर में डुबा दीती है, पानी में वो लेडी एक चटान से जा लिया था और वो उसकी दूसरी आख भी निकानना चाते थे इसलिए उसकी मौम उसे लेकर कहीं दूर भाग रही थी इसके बाद ये कहानी आगे बढ़ती है और हम कूबो को देखते हैं जो अब काफी बड़ा हो गया था वो अपनी मौम को खाना बना कर खिलाता है और उनका क काफी ध्यान रखता है क्योंकि उसकी मौम काफी बिमार थी और इसके बाद कूबो कागज के कुछ खिलाओने बनाता है और उसे लेकर पास के गाओं में जाता है जहां पर वो उन खिलाओनों की मदद से उन सभी गाओंवालों को एक कहानी शुनाता है उसके पास एक जाद रहता था क्यूंकि उसके परिवार वाले और शेना को मून किंग ने धोकेशे मार दिया था वो अकेले ही एक पाउरफुल सास्तर की तालास में निकल पड़ा क्यूंकि उस सास्तर की मदद से ही मून किंग का सामना किया जा सकता था उस सास्तर में था एक ना तूटने वाली तलवार और दूसरी एक सुरक्छा कवच और तीसरी एक हेलमेट लेकिन इससे पहले की सामुराई योद्धा उन तीनों सास्तरों को हासिल करता मून किंग के मॉंस्टर ने उस पर हमला कर दिया ये कहानी शुनाते सुनाते साम हो जात है साम होते ही उसकी मॉम नॉर्मल हो जाती है और उसके बाद वो दोनों साथ में खाना खाते हैं वहीं पर उसकी मॉम कोबो को उसके डैड हैंजो की कहानी शुनाती है कहानी सुनने के बाद कोबो अपने डैड के बारे में जब अपनी मॉम से पूचता है तो वो उसे बतात इसके बाद कुबो की मौमु से बताती है कि तुमारे नाना और तुमारे मोशी ने तुमारी एक आँक चुरा ली थी और अब वो तुमारी दूसरी आँक भी चुराना चाते हैं। जादा होने पर वो दोनों सो जाते हैं। अगली सुबा कूबो एक बार फिर से पास के मार्केट में पहुंचता है। जहां पर उसे कामेयो नाम की एक बुढिया मिलती है। वो बुढिया कूबो को बताती है कि आज एक बहुत ही खास तेवहार है। आज हम लैंप की मदद से उन लोगों से बात करते हैं जो इस दुनिया से चले गए। कूबो जब ये बात चुनता है तो काफ़े खुस होता है। और वो एक कागज का लालटेन लेकर अपने डैड के कबर पर जाता है। और अपने डैड से बात करने की कोसिस करता है। दूसरी आग चाहिए। कूबो ये सुनकर काफ़ी डर जाता है और वहां से जल्दी से वो भागने लगता है। वो दोनों उसका पीछा करती है और वो भागते भागते उसी मार्केट में आ जाता है। लेकिन इससे पहले कि वो दोनों कूबो को कोई नुकसान पहुंचाती वहां पर उसकी माम आ जाती है जो अपने जादू की मदद से अपनी बेनों को वहां से दूर कर देती है। इसके बाद वो कूबो को अपना वो सस्त्र डूरने को कहती है जिससे उसके नाना का सामना किया जा सकता था और वो उसे अपने जादू की मदद से उड़ा देती है। और तुम्हारी दोनों मौसियां तुम्हें ढून रही है और वो उससे कहता है कि इससे पहले की सामो आमें छिपने का कोई अस्थान ढूरना होगा और इसके बाद वो मंकी कूबो को अपने साथ लेकर वहां से निकल जाता है। जिन्दा कर दिया ताकि वो कूबो का ख्याल रख सके। इसके बाद वो दोनों खाना खाते हैं। जहां पर मंकी कूबो से कहता है कि हमें वो सास्तर ढूनना होगा। ये बाद चुनकर कूबो को विश्वास हो जाता है कि उसकी मॉम जो उसे कहानिया उसके पिता के बारे में सुनाती थी। वो सब कुछ हसल में हुआ था। इसके बाद कूबो मंकी को अपने मॉम का वो बाल दिखाता है। वो मंकी उस बाल से एक ब्रैसलेट बनाता है और कूबो को उसे पहना दीता है। और रात होने पर वो दोनों वहीं पर सो जाते हैं। अगली सुबा वो मंकी कूबो को बताता है कि रात में तुम एक सपना द ही पीछे चलना चाहिए रास्ते में कूबो अपने मैजिक की मदद से मंकी को काफी परिशान कर रहा था और वहीं थोड़ी दूर में उन्हें एक घर दिखाई देता है जिसके अंदर जाते ही कूबो चीकने लगता है उसकी आवाज सुनकर मंकी उसके पीछे आता है और कुछ भी बता नहीं पाता क्योंकि उसे अपने बारे में कुछ याद ही नहीं था उसे कुछ साल पहले सराप दिया गया था और उसे लगता है कि हैंजो ही उसका मालिक है इसके बाद वो अपने कबीले का एक चोगा दिखाता है जिस पर ठीक वैसा ही कीरा बना होता है जैसा की कूबो के कपड़े पर था यहां पर कूबो मंकी को बताता है कि हैंज जो उसके पिता थे और ये चोगा भी उसके पिता की ही है बीटल ये बात सुनकर काफी खुस होता है कि उसके मालिक का बेटा मिल गया वो कूबो से कहता है कि अब से तुम्हारा काम मेरा है और वो तीनों उस सास्तर की तालास में निकल पड़ते हैं रास्ते में उन्हें एक सकल की गुफा दिखाई देती है जिसे बीटल जब टच करता है तो वो तीनों नीचे एक गुफा में गिर जाते हैं और वहीं पर उन्हें सास्तर का एक पाट ना टूटने वाली तलवार दिखाई दीती है जिसे देखकर कुबो उसे लेने जाता है पर मंकी उसे रोक लेता है क्यूंकि उसे लगता है कि ये कोई ट्रैप है लेकिन बीटल किसी तरह उस तलवार को निकाल लेता है तलवार को निकालते ही वहाँ पर एक बहुत बड़ा सा हड़ियों का राक्छस आता है जिसके सर पर बहुत सारे तलवार होते है वो राक्छस मंकी और बीटल को पकड़ लीता है और कुबो उस राक्छस के सर से असली तलवार को ढूणने की कोसिस कर रहा था लेकिन इससे पहले की वो राक्छस मंकी और बीटल को मारता कुबो को वो ना तूटने वाली तलवार मिल जाती है जिसके बाद वो राक्छस मारा जाता है बीटल मंकी और कुबो को उस गुफा से बाहर लाता है इसके बाद वहाँ से आगे बढ़ने के लिए उन्हें एक नदी को पार करना था और इसी बाद को लेकर उन्हें बहास होने लगती है वही कूबो नदी के किनारे बैट कर अपना वालिन बजाने लगता है तब ही वो एक पत्ते को उड़ते हुए देखता है और इसके बाद वो अपने मैजिक की मदद से एक बहुत ही बड़ी सी नाओ बनाता है जिसके बाद वो तीनो उश नाओ पर बैट कर वहाँ से आगे की और निकल जाते हैं रास्ते में वो तीनो खूब मस्ती करते हैं और साथ में मचलियां पकड़ कर खाते हैं साम होते देखकर मंकी काफी चिन्तित होता है वहीं पर हैंजो ने बताता है कि सास्तर का दूसरा पार्ट पानी के अंदर मिलेगा तो बीटल कहता है कि मैं पानी के पर कूबो से उससे थोड़ा ध्यान रखने को कहता है क्यूंकि उसकी मानी बताया था कि पानी के अंदर बहुत सी आखें हैं जो हमें अपने वस में करशकती है पर बीटल उससे कहता है कि मैं इस बात का हमेशा ध्यान रखूंगा और ये कहते हुए वो पानी के अंदर चला ज जाता है वहीं कूबो की दोनों मौसियां कूबो को ढूंड रही होती है तब ही समुद्र में एक तुफान आ जाता है जिसे देखकर कूबो को लगता है कि बीटल किसी मुसीबत में है और इसलिए वो बीटल को बचाने के लिए पाने में कूच जाता है कूबो के पीछे मंकी भी जाना चाता था लेकिन तभी वहाँ पर कूबो की दोनों मौसियां आ जाती है जो मंकी को पकड़ लेती है मंकी और कूबो के उन दोनों मौसियों के भी जबरदस्त फाइट होती है जिसमें मंकी खायल हो जाता है लेकिन वो किसी तरह कूबो के एक मौसिय को मार दीता है औ में उसे पता चलता है कि मंकी के अंदर उसके मौम की आत्मा है और इससे पहले कि वो आखे कूबो को पाने में खीचती तब ही वहाँ पर बीटल आ जाता है जो उन आखो को मारकर कूबो को वहाँ से बचा कर बाहर ले आता है वहीं कूबो जब मंकी को दीखता है तो उसे अप पताया था कि उन तीनों सास्त्रों को जो भी हासिल करेगा वो काफी सकती साली बन जाएगा जो उनके लिए खत्रा हो सकता है और इसलिए मैं हैंजो को रोकने के लिए अपने दोनों बहनों से पहले ही पहुँच गई हैंजो और मेरे बीच में फाइट होने लगी लेकिन पर तुम्हारे डैड को माने के लिए हम पर हमला कर दिया पर तुम्हारे डैड काफी बहादूर थे जिसने हमें बचाने के लिए अपनी जान दे दी और इसलिए तुम्हें बचाने के लिए ही मैं वहाँ से भाग आई इस बात पर कुबो अपनी मौम से पूछता है कि मेरे न मिलेगा ये देखकर कूबो काफ़े खुस होता है और वो मंकी और बीटल को उठा कर बताता है कि उसे पता चल चुका है कि सास्तर का तीसरा पार्ट कहां पर मिलेगा ये बात सुनकर सबी लोग आगे की और बढ़ जाते हैं रास्ते में उन्हें गोल्डन बर्ड दिखाई दे जिसे देखकर मंकी उन्हें बताता है कि ये गोल्डन बर्ड हमारी आत्माओं को लेकर जाती है वहीं वो तीनों जबहन जो के महल में पहुँचते हैं तो काफी रात हो जाती है महल के अंदर का सामान काफी टूटा हुआ था जिसे देखने के बाद बीटल को कुछ याद आ लगता है वहीं पे कूबो घूमते-घूमते महल से बाहर आ गया था और इधर मंकी को एक कागज मिलता है जिसे उसे पता चल जाता है कि सास्तर का तीसरा पार्ट वो हेलमेट कहां पर है और उसे ये भी पता चल जाती है कि ये सब मून किंग की ही चाल थी उन्हें वहाँ प पताती है कि बीटल ही हैंजो है वो बीटल को मार कर वहां से दूर फेक देती है इसके बाद जब वो कुबो की दूसरी आँख निकालने जाती है तो कुबो उस पर हमला कर देता है जिससे उसकी मौम आजाद हो जाती है और वो अपनी बहन पर हमला कर देती है उसकी बहन उसे क हैं जो को मार दीती है कूबो की मौम उसे वहां से जानी को कहती है तो कूबो वहां से जाकर अपने जादू की मदद से अपनी मौसी को मार दीता है लेकिन इसके बाद वो काफी दुखी होता है क्यूंकि उसने कुछी पल में अपने mom और dad को फिर से खो दिया था वहाँ पर उसे वही कागज मिलता है जिसमें helmet का चित्र बना था ये देखकर कूबो उठता है और सीधा उस helmet को लेने के लिए उसके पास जाता है वो helmet कहीं और नहीं बलकि उसके गाउं में ही था कूबो जैसे ही उस हेलमेट को पहनने जाता है वहाँ पर गाउवाले आ जाते हैं वो उन गाउवाले से कहता है कि आप लोग यहां से चले जाओ क्यूंकि वहाँ पर मून किंग आने वाला है इसके बाद कूबो उस हेलमेट को पहन लेता है जिससे उसका वो सास्त्र पूरा हो जाता है और थोड़ी ही देर में वहाँ पर उसके नाना मून किंग भी आ जाते हैं अपने नाना को देखकर कुबो उनसे पूछता है कि आप मेरी आख को क्यों लेना चाती हो तो उसके नानों से बताते हैं कि जब तक तुम्हारे पास ये आख है तुम मेरे साथ स्वर्ग में नहीं आ सकते और तुम इसी आख से दुनिया के दुख दर्द को देखते रहोगे मैं तुम्हें इससे दूर अपनी दुनिया में ले जाना चाता हूँ जहां पे दुख और दर्द का कोई नामों निशान नहीं है और तुम वहाँ पर अमर हो जाओगे इस पर कुबो कहता है कि तुम जूट बोल रहे हो क्योंकि हर एक कहानी का अंत होता है और एक ना एक दिन हम सबका भी अंत हो जाएगा मैं तुम्हें मार कर इस कहानी का अंत कर दूँगा ये बात सुनकर कुबो के नाना एक बहुत ही बड़े ड्रैगन में बदल जाते हैं और वो उस पर हमला कर देते हैं कुबो अपनी तलवार की मदद से उनका शामना करता है और उस तलवार से उनकी एक आग को फोर देता है कुबो के नाना इससे काफी ज़्यादा गुस्सा होते हैं और उसे अपनी पूच से मार कर दूर फेक देते हैं वो जैसे ही दुबारा से लड़ने के लिए उस तलवार को उठाता है उसे अपनी मॉम और डैड का आखरी निशानी दिखाई देता है जिसे लेकर वो उस तलवार और सिल्ड को फेक देता है इसके बाद वो अपने वाइलिन को ठीक करके उसे बजाता है वाल इनके बजाते ही सभी लैंप के आत्मा वहाँ से बाहर निकल कर कूबो के पास आ जाती है गाँवाले ये सब देखकर काफी हैरान थे वहाँ पर कूबो अपने नाना से कहता है कि इनकी यादे हमें सक्ति साली बनाती है और ये कहते हुए कुबो अपने जादू की मदद से एक सुरक्षा कवच बना दीता है उसके नाना उस पर हमला करने की कोसिस कर रहे थे लेकिन वो उसे मार नहीं पा रहा था इसके बाद कुबो अपने जादू की मदद से अपने नाना के मौस्टर वाले रूप को मार दीता है जिसके बाद उसके नाना अपने इंसानी रूप में आ जाते हैं इंसानी रूप में आने के बाद उन्हें कुछ भी याद नहीं होता कूबो जाकर उनसे कहता है कि आप मेरे नाना हो और सारे गाँवाले भी वहाँ पर आ जाते हैं जो उसके नाना से कहते हैं कि आप बहुत ही अच्छे और एक दयालू इंसान हो ये कहते हुए सभी लोग उसके नाना की एक नई लाइफ की सुरुआत करते हैं जिससे कुबो और शभी लोग काफी खुश थे और इसी के साथ ये कहान यहीं पर खत्म हो जाती है तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज डू लाइक और सेर दा वीडियो and प्लीज सब्सक्राइब तो मैं चैनल and प्रेस देट बेल आइकन